हेलो फ्रेंड्स कुक विट टेस्ट चैनल में आपका हर्दिक स्वागत है आज हम बनाएंगे नारियल की चटनी तो आईए नारियल की चटनी बनाना शुरू करते हैं इसके लिए हम पैन में एक छोटा चमच कुकिंग ओल डालेंगे अब हम इसमें एक छोटा चमच चना डाल डाल देंगे चना डाल को पहले पानी में धोले इसके बाद इसे सुखा ले इसके बाद इसे यूज़ करें कुछ सेकेंड के लिए हम इसे भून लेंगे ताकि डाल हमारी कच्ची न रह जाए अब हम इसमें एक बड़ा चमच मुमफली डाल देंगे मुमफली डालने से नारियल चटनी में टेस्ट कई गुना बढ़ जाता है कुछ सेकेंड के लिए मुमफली को भी हम ऐसे ही पका लेंगे अब हम इसमें आदा छोटा चमच जीरा डाल देंगे एक साबुत लाल मिर्च डाल देंगे और थोड़ा सा अधरा कोर हरी मिर्च डाल देंगे अगर आप तीखा कम पसंद करते हैं तो हरी मिर्च और लाल मिर्च में से एक चीज को स्किब भी कर सकते हैं मिक्स करेंगे और कुछ सेकिंड के लिए इसे पकाएंगे अब हम इसमें अपना कटा हुआ नारियल डाल देंगे, ये मैंने एक फ्रेश नारियल का यूस किया है, कुछ सेकिंड के लिए इसे भी भूनेंगे, इस तरह भून कर बनाने से चटनी भहुती टेस्टी बनती है, आप इस चटनी को डोसा, इडली, किसी भी चीज के साथ अब गैस की फ्लिम को बंद कर देंगे, और इसे ठंडा होने देंगे, ठंडा होने के बाद हम इसे ग्रैंड करेंगे, ग्रैंड करने के लिए हम इसे ग्रैंडिंग चार में डालेंगे, स्वादा नुसार नमक डाल देंगे, और थोड़ा सा हम इसमें इमली डाल देंगे, अमली डालते समय ध्यान रखें कि इसमें इमली का बीज ना हो। अब शक्तन सार पानी डाल कर हम चटनी को ग्रैंड कर लेंगे। ये देखेए Friends चटनी को मैंने ग्रैंड कर लिया है, अब हम इसे किसी बाउल में शिफ्ट कर लेते हैं। ये देखे फ्रेंड्स चटनी की कंसिस्टेंसी बहुत ज़्यादा गाड़ा या बहुत ज़्यादा पतला हमने इसे नहीं करना है अब इसका टेस्ट बढाने के लिए हम इसके ओपर एक बढ़िया सा तड़का लगाएंगे तड़का लगाने से चटनी का टेस्ट कई गुना बढ़ जाता है तड़का लगाने के लिए हम पैन में एक चमच कुकिंग गोईल डालेंगे अब हम इसमें आदा छोटा चमच उड़त दाल डाल देंगे और दाल को रोस्ट होने देंगे अब हम इसमें आदा छोटा चमच सरसो और एक साबुत लाल मिच डाल देंगे जब स ये देखे फ्रेंट्स कितनी बड़िया नारियल की चटनी बनकर हमारी रेडी है आप इसे इडली, डोसा, किसी भी जीच के साथ सर्फ कर सकते हैं आप भी इस रेसिपी को फोलो करके नारियल चटनी एक बार बनाएं जरूर आपको भी पसंद आएगी वीडियो को लाइक करें शेयर करें और चैनल को सबस्क्राइब भी करें थैंक्स फॉर वचिंग गुड़ बाई